आपका स्वागत है तो उसके उपर देश, विदेश सी क्रिया, प्रतिक क्रिया और मीडिया ने आवाज उठाई थी लेकिन आज जब सरदार पटेल की मूर्ती को लगाया जा रहा है तो बहुजन समाज की पार्टी की सुप्रीम मायवती ने कहा कि पटेल विशुद्र रूप से भारतिय संस्क्रिती हैं सब्विता के पोशक थे लेकिन उनकी प्रिधिमा पर विदेशी निर्मान की चाप उनके समर्थकों को हमेशा सताती रहे गए क्योंकि यह मूर्थी चाइना से बनवाई गई है और बहुजन समाज पार्टी के राजचे अधिक मायवती ने बुद्वार को सरकार बल्ला भाई पटेल इसके साथ ही मायवती ने गुजरात में स्टेच्यू आफ यूनिटी की पटेल प्रितिमा को लेकर बीजेपी आरेस पर हमला किया उन्होंने कहा कि लगब तीन हजार करोड की लागत से बनी मूर्ती का नावंड करने के बाद बीजेपी और आरेसेस एंड कमपनी को बहुचन समाज के लोगों से माफी मांगने चाहिए जिनके महान पुट्षों के समान में यूपी की बसपा सरकार द्वारा लगनाव वा नौइडा के भव्य इस्तलों इसमारकों और पार्खों का निर्मा कराया था जिससे यही लोग जूल खर्ची बताकर उसकी जबरदस्ती आलोचना करते थे मायवती ने कहा कि सैदार पटेल बोल चाल रहन सैन में पूरी दरह भारतिय संस्क्रिती की मिसालत हिं रूप से भारतिय संस्क्रिती वा सब्वेता के पोशक थे लेकिन उनकी प्रितिमा पर विदेशी निर्मान की चाप उनके समर्थकों को हमेशा सताती रहेगी उनोंने कहा कि बल्ला भाई पटेल भीमरा अमेटकर की तरह एक रास्चे वेक्ती थे उनका समान भी था लेकिन पीजेपी वा केंदी सरकार ने उन्हें छेतरवाद की संकीरता में बांध दिया है ये थी SM News की रिपोर्ट बहुजन समाज की सभी खबरों पे नजर बनाए रखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बहुजन समाज के न